बात करते हैं nagpur की। जी हाँ, आम आदमी पार्टी युवा आघाड़ी ने आरोग्य विभाग भर्ती परीक्षा को लेकर मूक आंदोलन किया है, जिसमें आंदोलनकारियों ने आरोग्य मंत्री राजेश टोपे के इस्तीफे की मांग की है।
nagpur में आम आदमी पार्टी युवा आघाड़ी ने हाल ही में स्थगित हुई आरोग्य विभाग भर्ती परीक्षा को लेकर मूक आंदोलन किया है, जहां उन्होंने आरोग्य मंत्री राजेश टोपे के इस्तीफे की मांग की। मुंह पर काली पट्टी बांधे आंदोलकों का कहना था कि राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार ने आरोग्य विभाग भर्ती परीक्षा देने वाले तब्बल 8 लाख विद्यार्थियों के साथ छल किया है। आरोग्य विभाग के ऐसे रवैये को जल्द ठीक करना चाहिए और आरोग्य मंत्री राजेश टोपे को इस्तीफा देना चाहिए। इसके साथ ही आंदोलनकारियों ने मांग की है कि इन विद्यार्थियों का हुआ खर्च सरकार वापस करे और 15 दिन के अंदर फिर से परीक्षा लें और उसका खर्च भी सरकार ही उठाए। आपको बता दें कि इस वर्ष की आरोग्य विभाग भर्ती परीक्षा को ऐन वक्त पर ही स्थगित किया गया था, जिसके चलते कई विद्यार्थियों को कष्ट झेलना पड़ा। आरोग्य विभाग की भर्ती परीक्षा में अब क्या होता है और क्या आम आदमी पार्टी युवा आघाड़ी ने उठाई मांगे पूरी होती हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। कैमरा पर्सन माइकल के साथ संजय मीरे की रिपोर्ट।